Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ मोमेंटम हो सकता है, कौन से स्टॉक आप ट्रेड कर सकते हो, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। आज बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। डेली एनालिसिस हो गया, वीकली एनालिसिस एंड मंथली, ये तीनों एनालिसिस हम लोग करने वाले हैं। और एक पॉइंट, क्या मार्केट अभी वार्निंग दे रहा है, मार्केट नीचे आ सकता है, इसके ऊपर भी हम लोग डिस्कशन करेंगे, क्योंकि दो तीन महीने से कंटिन्यूसली बहुत सारे जगह पे आप देख रहे होंगे मार्केट नीचे आ जाएगा, क्रैश हो जाएगा, आ जाएगा। मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि मार्केट में एक सफिशिएंट सिनेरियो बनने देना चाहिए। हम हंड्रेड परसेंट हम लोग कभी टॉप कैच नहीं कर सकते या फिर बॉटम कैच नहीं कर सकते, लेकिन पहले मार्केट को एक सिनेरियो बनने दीजिए। क्या पता यहाँ से मार्केट एटीन, नाइनटीन या ट्वेंटी थाउजेंड चला जाएगा और ये अप ट्रेंड मिस हो जाएगा, इसके वजह से कि नहीं मार्केट क्रैश होगा हर एक पॉइंट पे। ये हम लोग जब मार्केट साइन देगा तभी हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे क्या मार्केट साइन दे रहा है। इन डिटेल्स में हम लोग इसको देखने वाले हैं। फर्स्ट थिंग, एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा, जितने लोग how to identify market crash, ये chart reading will bitcoin crash, इसके ऊपर वीडियो देखे होंगे उनको ऑलरेडी आइडिया लग चुका होगा। ये वीडियो को मैं इन द एंड में डाल दूंगा, जितने लोग नहीं देखे हैं, क्योंकि ये वीडियो अगर आप लोग देखोगे Chart Reading वाला सीरीज, आपको बहुत सारे चार्ट पैटर्न हो गया, Chart Reading के ऊपर बहुत सारी चीजें पता चलेगा। स्टिल ये वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगा आपको एंड स्क्रीन में, तो आप लोग जाके उसको देख सकते हो। अभी अगर हम लोग देखेंगे बिटकॉइन जब यहाँ पे चल रहा था ऑलमोस्ट 58 या 59,000 के आसपास चल रहा था, तभी से मैं आप लोगों को वार्निंग दे रहा था कि नहीं यहाँ से मार्केट क्रैश हो सक-, हो सकता है, दैट टू कि नहीं मेरा जो लेवल था 35,000 तक ये आ सकता है, लेकिन ऑलमोस्ट 30,000 के नीचे भी आना शुरू कर दिया, तो बहुत ही बड़ा लेवल हम लोग को मिल गया, कैप्चर हुआ। इसके पीछे का रीजन मैंने आपको बताया था कि 90 डिग्री एंगल में मोमेंटम हो रहा है विदाउट गिविंग एनी रिट्रेसमेंट। यहाँ पे अगर देखेंगे आप लोग कंटिन्यूसली ये मंथली टाइम फ्रेम है बिटकॉइन का, बस मैं आपको Chart Reading का सिखा रहा हूँ। यहाँ पे without giving any retracement, weekly chart में है रिट्रेसमेंट, डेली चार्ट में रिट्रेसमेंट है, लेकिन मंथली चार्ट में there is no sign of any retracement. No doubt यहाँ पे थोड़ा सेलिंग का प्रेशर है जो आपको वीकली चार्ट्स में दिखेगा, लेकिन मंथली चार्ट में कहीं पे रिट्रेसमेंट नहीं है। यहाँ पे थोड़ा बहुत अभी सेलिंग का प्रेशर आ चुका है क्योंकि ऑलमोस्ट, अ, फिफ्टी परसेंट, अ, बिटकॉइन टॉप से क्रैश हो चुका है। अभी अगर हम लोग सिमिलर एनालिसिस देखेंगे निफ्टी के अंदर मंथली चार्ट के अंदर, नो डाउट ये भी एक, अ, पर्टिकुलरली एक स्ट्रेट लाइन में 90 डिग्री के आसपास ये मोमेंटम कर रहा है, लेकिन यहाँ पे आप अगर देखोगे साइन ऑफ रिट्रेसमेंट है। यहाँ पे मंथली कैंडल में थोड़ा सा वेट किया है, यहाँ पे दो कैंडल वेट किया है, दैट मीन्स मार्केट पॉज ले लेकर ऊपर जा रहा है। ये सबसे अच्छा साइन होता है, मार्केट जब भी पॉज लेके ऊपर जाता है ये थोड़ा सा सस्टेन कर सकता है। लेकिन और एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप कैंडल्स के लेंथ देखोगे, लेट्स इमेजिन ये 20 के कैंडल थे, ये तो क्राइसिस के टाइम का था, उसके बाद जो रिकवरी के कैंडल देखोगे ये बहुत बड़ा कैंडल बना, यहाँ पे बड़ा कैंडल बना, यहाँ पे भी इनफैक्ट कंटिन्यूशन में भी एक बड़े कैंडल बन रहे हैं। अगर आप लोग यहाँ पे हिस्ट्री में देखोगे, 2-3 साल पुराना डाटा देखोगे, क्योंकि मंथली टाइम फ्रेम है, यहाँ आपको इतने बड़े कैंडल्स नहीं दिखेंगे। तो नो डाउट अभी का जो मार्केट चल रहा है वो बहुत ज्यादा वॉलेटाइल हो सकता है आने वाले टाइम में। वॉलेटाइल इन द सेंस ये नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं 500-600 पॉइंट दिन भर में ऊपर नीचे होगा, ये नहीं हो सकता। 17,000 अभी दिख रहा है आपको, हो सकता है कल आके ये 16,000 भी आ जाए या 15,000 आ जाए। ये मार्केट के लिए बहुत बड़ा मोमेंटम नहीं दिखेगा, क्योंकि इतना मोमेंटम मार्केट रोज कर रहा है, मंथ में 1000-1500 पॉइंट ये भी जा सकता है, तो ये नीचे भी जा आ सकता है। अगर ऊपर जा रहा है तो ये नीचे भी आ सकता है। तो ये पॉइंट क्लियर रखिए, मार्केट में अभी 1000-2000 पॉइंट अगर जाता है इट्स ए हेल्दी करेक्शन, ये क्रैशेस नहीं होगा, हेल्दी करेक्शन होगा। लेकिन स्टिल अभी बहुत सारे लोग कि नहीं हाँ मार्केट क्रैश हो जाएगा, 1-2 महीने 3 महीने पहले से आप लोगों को बता रहे हैं मार्केट क्रैश हो जाएगा, लेकिन बहुत सारे लोग ये ट्रेंड मिस कर चुके हैं जस्ट बिकॉज मार्केट और नीचे आ जाएगा। मार्केट एनफ साइन देगा। अगर मंथली चार्ट्स में देखेंगे there is no sign of selling, अभी करंट लेवल पे सेलिंग का साइन है नहीं, हम लोग वेट करेंगे। हमेशा ध्यान में रखो, लेट से टॉप बनाया है 1000 का और, अ, मार्केट को 100 तक ये क्रैश होने वाला है, नीचे आने वाला है। हम लोग 800 में भी शॉर्ट करेंगे, 200 में भी कवर करेंगे, then also will going to make enough money, more than enough money. आप 1000 में शॉर्ट करने का सोचते ही क्यों? अगर आप 1000 में शॉर्ट करने का सोचोगे, ये एवरी 300 पॉइंट जब रैली होगा आपको लगेगा कि नहीं हाँ और कितना जाएगा, अभी और शॉर्ट कर देता हूँ। पहले एक साइन दिखने दीजिए। अगर हम लोग देखेंगे लास्ट क्रैशेस से पहले आपको बार बार दिख रहा होगा ये सपोर्ट बार बार हिट किया, फिर उसके बाद ब्रेकडाउन दिया, एटलीस्ट नेगेटिव कैंडल बना। अभी करंट स्टेज पे there is no negative candle. अगर नेगेटिव कैंडल इस तरीके का कुछ बनाया, थोड़ा सा हम लोग अलर्ट हो जाएंगे, हाँ यहाँ से मार्केट गिर सकता है या फिर रिवर्स हो सकता है। ठीक है, मार्केट को अगर 50% जाना है तो डेफिनेटली यहाँ पे एक रेड कलर का कैंडल बनाएगा, आप लोग वेट कर सकते हो, उसके बाद उसके नीचे प्लान कर सकते हो, सेल करने का प्राइस एक्शन दे सकते हो। तब तक मार्केट फ्लो के साथ निकलो, क्या पता और 1000-2000 पॉइंट का मोमेंटम पेंडिंग हो, आप और मिस कर दो ये रैली। आई होप ये पॉइंट समझ में आ रहा होगा। अगर मंथली एनालिसिस देखेंगे अभी करंट लेवल तक still it's a bullish sign. यहाँ पे मंथली चार्ट में अभी नेगेटिव साइन दिखा नहीं रहा है, एटलीस्ट इन निफ्टी। बहुत सारे लोग कंप्लेन करते हैं सर आप बैंक निफ्टी का एनालिसिस करते हो, निफ्टी का नहीं करते, क्योंकि मैं फ्रीक्वेंटली बैंक निफ्टी पे ट्रेड करता हूँ। स्टिल आज थोड़ा सा मैं हम लोग निफ्टी के ऊपर ज्यादा स्ट्रेस देंगे, फिर बैंक निफ्टी भी देखेंगे, डोंट, डोंट वरी। अभी अगर हम लोग देखेंगे वीकली चार्ट में there is no sign of any selling pressure in bank sorry Nifty in weekly scenario also. At least एक नेगेटिव साइन, नेगेटिव कैंडल यहाँ पे इस तरीके का कैंडल बनाया इन्वर्टेड हैमर टाइप, तो हमको समझ में आएगा हाँ थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर है। जैसे यहाँ पे बनाना स्टार्ट किया, फिर उसके बाद ब्रेकआउट दिया, फिर ये कंटिन्यूस मोमेंटम किया, यहाँ पे एक, अ, साइडवेज चला गया, रेंज बनाया, ब्रेकआउट दिया, मोमेंटम हो रहा है। वीकली चार्ट के अंदर देखेंगे लास्ट थोड़ा बहुत सेलिंग इसी कैंडल पे हुआ था और उसके ऊपर ही अभी ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया है, तो ये थोड़ा सा कंटिन्यूशन में अभी भी जा सकता है। हम लोग वीकली चार्ट के अंदर still it's a bullish sign. अगर हम लोग डेली चार्ट के अंदर देखेंगे नो डाउट यहाँ पे अभी करंट लेवल पे एक सेलिंग का कैंडल बना है, करंट लेवल पे सेलिंग का कैंडल बना है, यहाँ पे एक सेलिंग का कैंडल था, यहाँ पे भी सेलिंग का प्रेशर था। इसका मतलब ये 17,200, 400 ये सारे लेवल दो बार टेस्ट हो चुके हैं। जस्ट इमेजिन यहाँ पे एक बार सपोर्ट था, मार्केट ऊपर गया, एक बार टेस्ट हो चुका है। यहाँ से अगर मार्केट नीचे आता है ये सेकंड टाइम टेस्ट होगा, उसके बाद थर्ड टाइम के बाद ये गिर सकता है। तो हम लोगों को ऐसा कुछ अगर प्राइस एक्शन दिखता है then will going to aggressive sell. Right now every अभी अपसाइड अगर रेंज ब्रेक करता है, एवरी स्विंग ब्रेक करता है, हम लोगों को बाइंग करना चाहिए। हम लोग को बाइंग कब हो सकता है? कल अगर हम लोग 15 मिनट चार्ट्स में चले जाएंगे, let's go to 15 minute charts. 15 minute charts में हम लोग इमीडिएटली बाई कर सकते हैं 17,940 क्रॉस करते ही साथ। अभी ये 40 रुपीज शॉर्ट है जहां पे हम लोगों ने लेवल आइडेंटिफाई किया। अगर ये कल क्रॉस होता है इस लेवल के ऊपर 20 से 30 रुपए का स्टॉप लॉस डाल के आप लोग बाई कर सकते हो। इमीडिएट टारगेट 18,000 के ऊपर ही होना चाहिए, क्योंकि ये अगर क्रॉस करता है उसके ऊपर सस्टेन कर जाएगा। सेल कब करेंगे? सेलिंग हम लोग प्राइस एक्शन देख के करेंगे, अभी नहीं करने वाले हैं। हो सकता है कल यहाँ से 100-200 पॉइंट नीचे गिर गया, बहुत ही अच्छा, हम लोग प्रिपेयर हो जाएंगे माइंड में कि नहीं हम लोग को सेलिंग का सिनेरियो देखना है। ये जब रिवर्स आ रहा होगा तभी हम लोग सेल का प्लान करेंगे। कल इमीडिएटली अगर आप सेलिंग का प्लान करने जाओगे, हो सकता है बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं, मार्केट नीचे आता है सेल कर देते हैं पहले पुल बैक में, उसके बाद ये इमीडिएटली रिवर्स कर जाता है और उनको समझ नहीं आता इतना नीचे आने के बाद कैसे सेल हो सकता है या फिर कैसे ऊपर और जा सकता है। चलो ऊपर के लेवल पे भी और शॉर्ट कर देता हूँ, इसको एवरेज करते रहता हूँ, आएगा नीचे क्योंकि इतना ऊपर जा चुका है। बहुत सारे फिर पैरामीटर उन लोग अपने आप को देने का कोशिश करते हैं, मार्केट नीचे आ जाए करके। बट अभी right now there is no sign, हम लोग थोड़ा सा वेट करेंगे। अगर ये क्रॉस करता है तो हम लोग बाइंग करते चलेंगे, अगर ये रिवर्स आता है तो नो डाउट हम लोग 110% इसको सेल भी करने वाले हैं अगर प्राइस एक्शन दिखता है। एक दिन हम लोग वेट करेंगे। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था 17,500 के नीचे हम लोग सेल का प्लान कर सकते हैं, मार्केट गैप अप खुल गया। अगर मार्केट लेवल पे ओपन नहीं हो रहा है तो उसको सेल करने का बाई फोर्स सोचो भी मत, हम लोग वेट करेंगे। अगर जस्ट इमेजिन कल मार्केट इसके नीचे आता है, अ, 17,800 के नीचे ओपन होता है, that the first sign market selling के लिए आ रहा है। खुलने के बाद अगर नीचे आके फिर जाके 17,800 इसी लेवल के आसपास अगर कहीं पे रेजिस्टेंस लेके फिर से नया लो बनाता है, इस लेवल पे आप कल भी शॉर्ट कर सकते हो अगर ये प्राइस एक्शन बन रहा है तो। मार्केट को थोड़ा सा टाइम दीजिए, कंटिन्यूसली सेलिंग आता नहीं है, कंटिन्यूसली बाइंग जाता नहीं है। बस ये पॉइंट मैं बता रहा हूँ कि नहीं, ये फ्लो अगर मिस हुआ है वेट कर जाओ, प्राइस एक्शन बन जाएगा, फिर हम लोग सेल या बाई कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग बैंक निफ्टी देख लेते हैं। फर्स्ट थिंग मंथली कैंडल हम लोग देख लेते हैं एक बार। मंथली कैंडल देखेंगे तो अभी ये ऑल टाइम क्रॉस किया है, करेक्ट। अगर जस्ट इमेजिन यहाँ पे अगर सेलर है बहुत एग्रेसिवली एक्टिवेट होते तो ये ऑल टाइम हाई क्रॉस करने देते भी नहीं। ये क्रॉस हुआ है बहुत अच्छे मोमेंटम के साथ और रिट्रेसमेंट बैंक निफ्टी में बहुत ही अच्छा खासा रिट्रेसमेंट हो रहा है। अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे मोमेंटम हो रहा है, रिट्रेसमेंट मोमेंटम हो रहा है, रिट्रेसमेंट, तो ये कंटिन्यू और थोड़ा सा कर सकता है। आज पर मंथली एनालिसिस निफ्टी भी मंथली में बुलिश दिख रहा है और, अ, बैंक निफ्टी भी मंथली भी बुलिश दिख रहा है। अभी वीकली देखेंगे, weekly this looking like a picture perfect candle. मैंने लास्ट वीक भी आपको बताया था, यहाँ पे बाइंग हुआ, उसके बाद यहाँ पे हॉल्ट कैंडल बनाया है, ये अभी कंटिन्यू कर सकता है, कंटिन्यू किया। सेकंड कैंडल भी यहाँ पे देखेंगे similar kind of inside candle बनाया, हम लोग इसको इमीडिएटली बाय कर सकते हैं। अगर ये स्विंग का हाई क्रॉस करता है तो 17,920 या 30 के ऊपर एक अच्छा ब्रेकआउट अगर देता है तो एक अच्छा बाइंग हो सकता है। आज पर वीकली चार्ट एक अच्छा मोमेंटम फिर से हो सकता है। अगर डेली चार्ट के अंदर देखेंगे, मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था मार्केट में एक हॉल्ट कैंडल बना सकता है, ट्रेंडिंग होगा करके मैंने आपको बताया नहीं था। मार्केट अभी वेट करेगा, हॉल्ट कैंडल बनाएगा, उसके बाद ट्रेंड डिसाइड होगा। यहाँ पे एक बड़ा मोमेंटम किया, अभी यहाँ पे अगर देखेंगे एक हॉल्ट कैंडल, कंफ्यूजिंग कैंडल यहाँ पे बनाया है, इसी टाइप का कैंडल बनाए जिस तरीके से हम लोग सोच रहे थे। अभी यहाँ पे बस हम लोग को वेट करना है। जब भी ऐसा कुछ कंफ्यूजिंग कैंडल बनाता है वहां पे और ब्रेन लगाने का जरूरत नहीं है। अगर ये क्रॉस करता है, लेट से ये कैंडल का हाई क्रॉस करता है, इमीडिएटली बाइंग, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजिंग क्लोजिंग दिया है। अगर इसके नीचे क्रॉस करता है तो आप लोग सेल कर सकते हो, लेकिन सेल प्राइस एक्शन के साथ, बाइंग इमीडिएटली क्रॉस होते ही साथ, बस उतना आप लोगों को प्लानिंग रखना है। Let's go to 15 minute chart, तो आप लोगों को पता चलेगा एग्जैक्ट लेवल हम लोग कहां पे प्लान कर सकते हैं। अभी अगर हम लोग करेंटली देखेंगे 17,900 के ऊपर आप लोग प्लान कर सकते हो बाइंग करने के लिए, क्योंकि इसके ऊपर अगर निकलता है तो ये सस्टेन कर जाएगा। इसके ऊपर 17,900 के ऊपर 50 से 60 रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा, इसके ऊपर बाइंग होना चाहिए। अगर फ्लैट खुल जाता है still you going to wait कि नहीं कौन से साइड ये जा रहा है। अगर let's imagine seventeen sorry thirty seven thousand seven hundred level अगर ये क्रॉस करता है नीचे की साइड, हम लोग कैसे प्लान करेंगे? जैसे हम लोग निफ्टी में प्लान किए थे, पहले ब्रेकडाउन होने दीजिए, सेलिंग आने दीजिए, आने के बाद ये 110% एक पुल बैक आएगा। ये पुल बैक के बाद जब ये क्रॉस कर रहा होगा तभी आप लोग प्लान कर सकते हो इसको सेल करने के लिए। सिमिलरली जैसे हम लोग निफ्टी प्लान किए थे तो 17,700 क्रॉस करते ही साथ हम लोग वेट करेंगे, ये पुल बैक फिर 17,650 या 600 700 इसी लेवल के आसपास होने के बाद यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके अगर फिर से नीचे जा रहा है तभी हम लोग सेल करेंगे। लेकिन अगर ये डायरेक्टली क्रॉस कर रहा है तभी हम लोग बाई कर सकते हैं 17,900 ये क्रॉस करते ही साथ। आई होप ये पॉइंट्स आपको समझ में आ रहा होगा। एंड मार्केट क्रैशेस का सिनेरियो अगर मुझे दिखता है तो हम लोग उसको इमीडिएटली प्लान करेंगे, डोंट वरी। लेकिन जैसे बोल रहा हूँ टॉप कैच करने का प्रैक्टिस मत करो, अदरवाइज क्या होगा आपका बहुत सारा पैसा चला जाएगा, आप ट्रेंड के अगेंस्ट में हो जाओगे। आई होप ये सारे पॉइंट समझ में आ रहे होंगे। चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है अमर राजा बैटरी। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे दो दिन अपर लेवल पे वेट कर रहा है, प्राइस एक्शन आपको दिख रहा होगा, इसी सपोर्ट को ये रेस्पेक्ट कर रहा है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है। इसलिए मैं बार बार बताता हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में मार्केट वॉलेटाइल रहता है और यहाँ पे कंटिन्यूसली वॉलेटाइल हो रहा है। अगर ये एक बार क्रॉस करता है सेवन थर्टी नाइन तो एक मोमेंटम आ सकता है, हम लोग प्लान कर सकते हैं बाइंग करने के लिए। फोर रुपीज का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू टू टारगेट होना चाहिए अगर सेवन थर्टी नाइन क्रॉस होता है। नेक्स्ट स्टॉक है बायोकॉन। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक सेलिंग का प्रेशर हम लोग को दिख रहा है, ट्रेंड लाइन नो डाउट यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के ऊपर जा रहा था, लेकिन फिर अभी ये ट्रेंड लाइन के आसपास आ चुका है। अगर इसके नीचे ब्रेकडाउन होता है सेवन फाइव नाइन के पास आसपास अगर ये ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है, फ्लैट खुलने के बाद नीचे अगर क्रॉस करता है, एक सेलिंग का प्रेशर आ सकता है। दो से तीन रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा, उससे ज्यादा का जरूरत नहीं है। वन इस टू टू टारगेट होना चाहिए, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है साफ सेलिंग के बाद ये फिर से लो रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है, तो एक अच्छा सेलिंग का प्रेशर यहाँ पे हम लोग को मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है अमर राजा बैटरी। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक 400 के आसपास एक नो डाउट सपोर्ट है। ये साफ सेलिंग के बाद फर्स्ट पुल बैक था, तो हम लोग अभी सेलिंग के सिनेरियो आइडेंटिफाई कर रहे हैं। हो सकता है इसी लेवल पे और एक बार रिटेस्ट करने का दो चार दिन टाइम स्पेंड करे फिर ये अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो, लेकिन अभी करंट लेवल पे हम लोग सेलिंग का प्लान कर सकते हैं। 409 के नीचे हम लोग सेल का प्लान कर सकते हैं। तीन रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए और छह रुपए का टारगेट होना चाहिए। एंड वन मोर थिंग, बहुत सारे लोग मुझे क्वेश्चन पूछते हैं, सर आप वन इस टू टू बताते हो उसका मीनिंग क्या है? नाइन्टी परसेंट लोग ऑलरेडी जानते हैं वन इस टू टू का मतलब क्या होता है। अगर आप कोई भी नया वर्ड सुन रहे हो, इतना हम लोगों के पास ऑनलाइन मतलब प्लेटफॉर्म है, आप बस जाके What do we mean by one is to two in stock market, अगर आप कहीं पे भी सर्च करोगे आपको आंसर मिल जाएगा। तो थोड़ा सा आप लोग ये बेसिक नॉलेज लेना स्टार्ट कर दो, क्योंकि इन द एंड में आपको पैसा कमाना है। आप कोई भी जॉब कर रहे हो आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाना पड़ रहा है और यहाँ पे इतना ईजी चीज़ें नहीं है। आप यहाँ पे डायरेक्टली आओगे, दो चार कोर्स कर लोगे तो पैसा फ्लो में आने लगे, ऐसा नहीं होता। आपको इन डिटेल्स में समझना पड़ेगा, आपके माइंड में कॉन्सेप्ट बिठाना पड़ेगा होता क्या है। बस मेरा कहने का मतलब ये है कि नहीं, बहुत सारे लोग ये सारे नॉलेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएंगे, बहुत ईजी है। अगर वन इस टू टू समझ में नहीं आता आप सर्च कर लो तो आपको मिल जाएगा। स्टॉक मार्केट में वन इस टू टू होता क्या है तो आपको आंसर मिल जाएगा। लेकिन बहुत सारे लोग आपको कमेंट में रिप्लाई भी कर देते होंगे वन इस टू टू का मतलब क्या होता है। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे 409 में हम लोग सेल करने का प्लान किए तो तीन रुपए का अगर हम लोग स्टॉप लॉस दे रहे हैं, दैट मीन्स अगर ये फोर जीरो इलेवन तक चला जाता है दैट मीन्स मैं इससे निकल जाऊंगा, क्योंकि हमारा एनालिसिस इसके ऊपर रॉन्ग है। अगर ये इसके नीचे जाता है, तीन रुपए का मैंने एसएल पहले से प्लान किया है, 311 आएगा मैं निकल जाऊंगा। अगर ये 403 के आसपास आता है तो मैं इसको कवर कर सकता हूं। दैट मीन्स मैं तीन रुपए रिस्क लेकर छह रुपए का टारगेट एक्सपेक्ट कर रहा हूं। आई होप ये पॉइंट समझ में आ रहा होगा। तो चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है आईसीसी पोटेंशियल। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे प्राइस एक्शन बिल्ड होना स्टार्ट हो गया है और ये स्विंग के नीचे क्रॉस होते ही साथ ये 660 का लेवल टच कर सकता है, दैट टू इंट्राडे में भी, क्योंकि इसके नीचे और कहीं पे सपोर्ट दिख नहीं रहा है। 672 अगर ये क्रॉस करता है फोर रुपीज का स्टॉप लॉस रहेगा, वन इस टू टू आपका टारगेट होना चाहिए। आई होप ये सारे पॉइंट आपको समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.